Purvi Beauty and Fashion में आपका स्वागत है। मैं हूं उत्पल चौधरी। मीठी लस्सी शरीर के लिए बहुत फ़ायदेमंद होती है। इसमें भरपूर मात्रा में कार्बोहाइड्रेट, सोडियम, प्रोटीन, कैल्शियम और फाइबर आदि पाए जाते हैं। इसके सेवन से पाचन तंत्र मजबूत होने के साथ हड्डियां भी हेल्दी रहती हैं। गर्मियों में लस्सी पीना स्वास्थ्य की दृष्टि से काफ़ी अच्छा होता है। ये पेट को ठंडा रखने के साथ शरीर में गर्मी लगने से भी बचाती है। मीठी लस्सी पीने में काफ़ी स्वादिष्ट होने के साथ शरीर के लिए भी अनेक फायदे लेकर आती है। इसमें मौजूद इलेक्ट्रोलाइट शरीर में पानी की कमी नहीं होने देते हैं और पेट को हेल्दी रखते हैं। मीठी लस्सी पीने से इम्यूनिटी भी मजबूत होती है। आइए जानते हैं मीठी लस्सी पीने के अन्य फायदों के बारे में। तो सबसे पहले आपके पाचन तंत्र को मीठी लस्सी मजबूत करती है। गर्मियों में मीठी लस्सी पीने से पाचन तंत्र मजबूत होता है और पेट स्वस्थ रहता है। मीठी लस्सी पोषक तत्वों से भरपूर होती है। इसमें मौजूद फाइबर पेट में कब्ज, गैस और एसिडिटी की समस्या को आसानी से दूर करते हैं। मीठी लस्सी को दिन में पीना शरीर के लिए अधिक फायदेमंद होता है। इसका अगला फायदा है मीठी लस्सी का हड्डियों को मजबूत करता है। गर्मियों में मीठी लस्सी पीने से हड्डियां मजबूत होने के साथ-साथ मांसपेशियों का दर्द भी आसानी से दूर होता है। मीठी लस्सी में मौजूद कैल्शियम थकान को भी आसानी से दूर करता है। इसको रोजाना पीने से दांत भी मजबूत होते हैं और हेल्दी रहते हैं। मीठी लस्सी लू से बचाती है। गर्मी का सीजन चालू हो गया है। अभी यूपी, बिहार, पंजाब, राजस्थान, मध्य प्रदेश में बहुत जगह लू चालू हो गई है। तो गर्मी में मीठी लस्सी पीने से शरीर का लू से बचाव होता है। गर्मियों में लू के प्रकोप से बचने के लिए इसे दिन रोज दिन में अवश्य पिएं। घर से बाहर निकलने पर लस्सी पीने से लू नहीं लगती है और शरीर भी स्वस्थ रहता है। कई बार धूप से आने के बाद सरदर्द की समस्या होती है। लस्सी पीने से लू से होने वाले दर्द भी आसानी से दूर होगा। और सबसे बड़ा जो फायदा है, मीठी लस्सी वजन घटाने में मददगार है। अगर आप लंबे समय से वजन घटाने के बारे में सोच रहे हैं तो गर्मियों में डाइट में मीठी लस्सी को अवश्य शामिल करें। मीठी लस्सी पीने से वजन घटाने में मदद मिलती है और बेली फैट भी कम होता है। लेकिन ध्यान रखें कि वजन घटाने के लिए लस्सी में चीनी की जगह किसी और चीज़ का इस्तेमाल करें।
मीठी लस्सी से टेंशन फ्री होता है। गर्मियों में मीठी लस्सी पीने से दिमाग ठंडा रहता है और तनाव दूर होता है। ये शरीर को इंस्टेंट एनर्जी देते ही देती है, जिससे मूड फ्रेश होता है और शरीर हेल्दी रहता है। गर्मियों में मीठी लस्सी पीने से शरीर की कई बीमारियां दूर होती हैं और शरीर आपका स्वस्थ रहता है। लेकिन एक बात मैं आपको आगाह करना चाहूँगा, अगर आपको डायबिटीज़ है तो शक्कर का इस्तेमाल ना करें। आप उसकी जगह लाइट गुड़ का इस्तेमाल कर सकते हैं। और मैं ये सबके लिए बोलना चाहूँगा कि आप शक्कर का इस्तेमाल करना ही बंद कर दें, because शक्कर सभी बीमारियों का जड़ है। आप उसकी जगह लाइट बूरा यूज़ कर सकते हैं, गुड़ यूज़ कर सकते हैं, गुड़ का जो पाउडर आता है उसको आप यूज़ कर सकते हैं। शक्कर बंद कर दें तो हेल्थ हमारी और भी अच्छी रहेगी। शक्कर से बहुत सारी बीमारियां पैदा होती हैं। तो ये था हमारा वीडियो, आपको कैसा लगा कमेंट करके बताएं और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन की घंटी बजा दें, इससे हमारे आने वाले सभी वीडियो सबसे पहले आपको मिले। धन्यवाद।